जय हिंद फ्रेंड्स, देश में एक बार फिर से किसानों का आंदोलन शुरू हो चुका है। तेरह फरवरी को पंजाब के हजारों किसानों ने विरोध प्रदर्शन के लिए दिल्ली कूच करने की कोशिश की। हालांकि किसानों को बॉर्डर पर ही रोक दिया गया। किसान संगठनों का ये जो विरोध है, ये न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस MSP को लेकर के है। क्या है ये MSP, आइए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। दरअसल MSP यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य किसानों को दी जाने वाली एक गारंटी की तरह होती है, जिसमें तय किया जाता है कि बाजार में किसानों की फसल किस दाम पर बिकेगी। दरअसल फसल की बुआई के दौरान ही फसलों की जो कीमत है वो तय कर दी जाती है और यह तय कीमत से कम में बाजारों में नहीं बिकती, तो ये एक तरीके से किसानों के लिए गारंटी का काम करता है। अब सवाल यह है कि किन फसलों पर लागू होता है ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो देश में अभी तेईस ऐसे फसल हैं जिनके ऊपर MSP लागू होता है। आ, तो जो हमारी कृषि मंत्रालय है वो खरीफ रबी सीजन समेत अन्य सीजन की फसलों पर भी, साथ ही साथ कॉमर्शियल फसलों पर भी MSP लागू करती है। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि कौन तय करता है इन फसलों की मिनिमम सपोर्ट प्राइस को। तो दोस्तों, केंद्र सरकार फसलों पर MSP दर लागू करती है और राज्य सरकारों के पास भी MSP लागू करने का अधिकार है। केंद्र सरकार ने किसानों की फसलों को उचित कीमत दिए जाने के उद्देश्य से 1965 में कृषि लागत और मूल्य आयोग, जिसको हम सीएसीपी के नाम से भी जानते हैं, इसका गठन किया था। हर साल रबी और खरीफ फसलों के लिए ये MSP यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस तय करती है। पहली बार उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में MSP दर लागू की गई थी और सीएसीपी के द्वारा दी जाने वाली रिपोर्ट्स के आधार पर सरकार हर साल तेईस फसलों के लिए MSP का ऐलान करती है। अब एक और सवाल यहां पे ये उठता है कि कैसे तय होता है ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो जब भी सीएसीपी न्यूनतम समर्थन मूल्य की अनुशंसा करता है तो वह कुछ बातों को हमेशा ध्यान में रखकर ही इसे तय करता है। संस्था इन बिंदुओं पर ध्यान देती है कि फसल के लिए उत्पाद की इनपुट कॉस्ट क्या है, यानी कितनी उसमें लागत लगी है, इनपुट मूल्यों में कितना चेंजेस आया है, बाजार में मौजूदा कीमतों का आ, कैसा रुख है, मांग और आपूर्ति की क्या स्थिति है, यानी डिमांड और सप्लाई का रेशियो देखती है। उसके अलावा इंटरनेशनल प्राइस की स्थिति क्या है। तो यार एक और बात मैं आपको बता दूं कि अभी देश में MSP को लेकर के कोई कानून नहीं है। सरकार चाहे तो किसानों को MSP दे सकती है या नहीं भी देगी, ये पूरा का पूरा फैसला सरकार के ऊपर ही होता है। दो साल पहले भी इस तरीके की स्थिति बनी थी और इस कारण से इस वाले आंदोलन को किसान आंदोलन 2.0 का भी नाम दिया जा रहा है।
इसको दिल्ली चलो का नाम दिया गया है और इस आंदोलन को रोकने के लिए किसानों और केंद्रीय मंत्रियों के बीच में बैठक भी हुई है, लेकिन दो बैठकें अब तक बेनतीजा रही हैं। अब आइए जानते हैं पिछले किसान आंदोलन के बाद MSP के लिए कौन सी समिति बनी, इस समिति का क्या हुआ, स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट क्या कहती है और इसमें किन सिफारिशों को लागू किया गया है, सरकार का क्या रुख है, कांग्रेस ने क्या कहा है। तो दोस्तों, साल 2020 में संसद ने तीन कृषि कानून पारित किए थे। पंजाब, हरियाणा समेत देश भर के किसान संगठनों ने इन तीनों कानूनों का विरोध किया था। नवंबर 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कृषि कानूनों को निरस्त करने की घोषणा की थी। इसके बाद दिल्ली की सीमाओं पर विरोध कर रहे किसानों ने अपना आंदोलन खत्म कर दिया था। MSP की कानूनी गारंटी आंदोलन की प्रमुख मांग थी। प्रधानमंत्री को लिखे एक पत्र में किसान संगठनों ने कहा था कि खेती की संपूर्ण लागत पर आधारित C two plus fifty percent न्यूनतम समर्थन मूल्य सभी कृषि उपज के ऊपर सभी किसानों का एक कानूनी हक बना दिया जाए और इसको स्वामीनाथन रिपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। सरकार द्वारा गठित MSP पर समिति की पहली बैठक अगस्त 2022 में आयोजित की गई थी और जानकारी के अनुसार समिति अब तक कुल छह बैठकें कर चुकी हैं और इसमें समिति के पास हालांकि कोई समय सीमा निर्धारित नहीं है और इसके रिपोर्ट प्रस्तुत करने की भी अभी कोई समय सीमा तय नहीं हुई है। अब आइए आपको बताते हैं कि स्वामीनाथन आयोग ने MSP को लेकर के क्या कहा था। दरअसल किसानों की बढ़ती आत्महत्या के बीच में नवंबर 2004 में कृषि वैज्ञानिक और father of green revolution Bharat के अंदर कहे जाने वाले एम एस स्वामीनाथन की अध्यक्षता में राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन किया गया था और ये एनसीएफ को स्वामीनाथन आयोग के नाम से भी जाना जाता है। तो किसानों की आमदनी को बढ़ाने के उद्देश्य से ये इस आयोग का गठन किया गया था और अक्टूबर 2006 तक इन्होंने चार रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। आयोग ने अपनी रिपोर्ट में किसानों से जुड़े मुद्दों पर सुझाव दिए थे। उसमें यह कहा गया था कि जो छोटे किसान हैं उनकी इफिशियंसी को बढ़ाने की ज़रूरत है। साथ ही साथ उन्होंने MSP को लेकर ये कहा था कि इसमें सुधार करने की ज़रूरत है। धान और गेहूं के अलावा अन्य फसलों पर भी MSP की व्यवस्था करने की ज़रूरत है। आ, साथ ही साथ उन्होंने आयोग को एक और सुझाव दिए थे कि MSP उत्पादन की भारित और औसत लागत से कम से कम 50 परसेंट अधिक होनी चाहिए, यानी C two plus fifty percent के फॉर्मूले से चर्चित है। इसके अलावा स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट में कहा गया था कि किसान को फसल की कुल कीमत, जिसको हम सी टू बोल रहे हैं, और उस पर 50% प्रॉफिट के हिसाब से MSP देना चाहिए। यहाँ सी टू का मतलब है comprehensive cost of production, comprehensive cost of production यानी खेती करने में आपकी जितनी लागत लगी है, जितनी आपकी टोटल पूंजी लगी है, और उस पर 50% का प्रॉफिट। वो प्रॉफिट इसलिए चाहिए क्योंकि उस फसल को उगाने के लिए किसान ने मेहनत करा है। दोस्तों, आगे किसान आंदोलन से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी मैं इस यूट्यूब चैनल पे आपके साथ साझा करूंगा। मेक श्योर कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। अभी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि 18 फरवरी को Unacademy defence scholarship test का आयोजन होने जा रहा है, जिसमें अगर आपकी रैंक 1 2 3 आती है तो आपको 100% का स्कॉलरशिप दिया जाएगा अनअकैडमी के प्लस सब्सक्रिप्शन पे। साथ ही साथ 4 टू 10 रैंक आने पे 80% स्कॉलरशिप, 11 टू 100 के लिए 70% और 101 टू 1000 के लिए 55% स्कॉलरशिप का प्रावधान रखा गया है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, उसमें जाकर के फटाफट से इनरोल कर लीजिए। आज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि अनअकैडमी के सारे प्लस सब्सक्रिप्शन पे 40% का डिस्काउंट दिया जा रहा है, साथ ही साथ 3 महीने का FREE EXTENSION भी दिया जा रहा है। रेफरल कोड जो आपको यूज करना है that is LAFLIV। ये ऑफर 17 फरवरी तक वैलिड है, तो आप इस ऑफर का फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप डिफेंस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं जैसे CDS, NDA और CAPF exams की, तो आप अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे जितनी भी बैचेस हैं आप एक सब्सक्रिप्शन में सारे बैचेस को एक्सेस कर सकते हैं। तो साथ ही साथ आप डिजिटल नोट्स का भी फ़ायदा उठा सकते हैं उसी प्लस सब्सक्रिप्शन के अंदर में, और टेस्ट सीरीज भी आपको उसी में इंक्लूडेड मिलेगा। तो अनअकैडमी इज लाइक नेटफ्लिक्स, मतलब आपको ऐसे आपने कोई बैच में इनरोल करा है तो ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ उसी बैच में पढ़ोगे। प्लस सब्सक्रिप्शन का मतलब होता है कि आपके लिए सारी बैचेस फ्री हैं। So this is the one and only platform Bharat में जो ये सारी सुविधाएं प्रोवाइड करती हैं। So make sure you are subscribing to Unacademy plus. जय हिंद।